पिछले कुछ समय से ऐसा लग रहा है जैसे बेचारे बुध के पीछे सब हाथ धोकर पड़ गए हैं। आपने नोट किया होगा कि जब से बुध अपने एग्जॉल्टेशन पॉइंट यानी कि कन्या राशि से बाहर निकले हैं, तब से लिटरली सब उनके पीछे ही पड़े हुए हैं। वो बार बार भागते हुए आगे निकलते हैं, बार बार कोई ना कोई ग्रह आके उनको इन्फ्लुएंस कर जाता है, बार बार उनको दादागिरी दिखाता है और बेचारे मर्करी को बार बार कुछ ना कुछ नया सीख के, कुछ ना कुछ नया जान के फिर आगे बढ़ना पड़ता है। इस बार मर्करी ने यह सोचा है, बुध ने यह सोचा है कि भाई सबको पीछे छोड़ते हुए मैं आगे निकल जाऊंगा, मैं मीन राशि में चला जाऊंगा और वहां पर अपनी साइकिल को नया साल शुरू होने से पहले ही कंप्लीट कर दूंगा। लेकिन क्या आपको लगता है कि मर्क्यूरी ऐसा कर पाएंगे? Let's find out today. नमस्ते, Bhagyashree Holistic Astrology में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। यहाँ पर हम बात करते हैं पॉजिटिव, इंस्पायरिंग और होलिस्टिक एस्ट्रोलॉजी की, यानी कि एक ऐसा ज्योतिष जो कि आपके पॉजिटिव पॉइंट्स को मैक्सिमाइज कर सकता है और आपके नेगेटिव पॉइंट्स को मिनिमाइज करने में आपकी मदद भी कर सकता है। आज के वीडियो में हम जानेंगे बुध के मीन राशि में गोचर की, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल को पसंद करते हैं तो सब्सक्राइब करना, वीडियोस को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। अगर आप चैनल के मेंबर बनना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के साथ में एक ज्वाइन बटन आ रहा है, उस पर क्लिक कीजिए और मेंबर बन जाइए। ऐसा करने के बाद आप मेरे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं हर महीने और फिर आपको सारे वीडियोस दूसरों से पहले भी देखने को मिलेंगे एंड आपको कुछ एक्सक्लूसिव वीडियोस भी मिलेंगे जो सबके लिए अवेलेबल नहीं होते हैं। So that's a good thing that you will get out of it. Consultations के लिए आप मेरी वेबसाइट bhagyashree डॉट ओ आर जी पर जा सकते हैं। और हाँ, अगर आप मेरे मार्च में शुरू होने वाले मिनी मेकओवर प्लान का हिस्सा बनना चाहते हैं, जिसको मैंने पूरी तरीके से रिवैम्प किया हुआ है, तो वो करने के लिए नीचे मैंने गूगल फॉर्म की लिंक दी हुई है, उस पर क्लिक करिए और उसको भर दीजिए so that we can start talking ASAP. जो भी रजिस्ट्रेशन है वो 9 मार्च तक खत्म हो जाएंगे, इसीलिए अगर आपको इसके लिए एनरोल करना है तो 9 मार्च से पहले पहले एनरोल कर लीजिए। चलिए अब बात कर लेते हैं बुध की। बुध 8 मार्च को मीन राशि में चले जाएंगे और यहाँ पर वो मात्र 26 मार्च तक रहने वाले हैं, यानी कि एक बेहद छोटा ट्रांजिट हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। इन्हीं सब के बीच में 11 मार्च को बुध उदय भी हो जाएंगे और बुध के उदय होने से कुछ कंफ्यूजन जो अभी तक हम लोगों के जीवन में बना हुआ था, थोड़ी प्रॉब्लम्स महसूस हो रही थी, वो काफी हद तक फिर कम होना शुरू हो जाएंगी। हाँ, ये जरूर है कि बुध को लग रहा था कि भाई मैं फटाफट मीन राशि में चला जाऊंगा, वहां से आगे निकल के अपनी साइकिल खत्म कर दूंगा, नई साइकिल शुरू कर लूंगा। बड़ा इम्पेशेंट है इस समय, बेचैन है कि चीजें खत्म करनी है और नई चीजें शुरू करनी है। तो हमारी बुद्धि भी ऐसे ही बेचैन है, पुरानी चीजों को त्यागने के लिए, उन्हें छोड़ने के लिए, नया शुरू करने के लिए बेचैनी हो रही है और हम चाहते हैं कि वो जल्दी से जल्दी हो जाए, राइट। लेकिन अब क्या होगा, वो अकेले फिर भी नहीं रह पाएंगे। अब वो 8 मार्च को चले जाएंगे मीन राशि में, लेकिन उनके पीछे पीछे 15 मार्च को सूर्य भी मीन राशि में एंटर कर जाएंगे और इसके साथ साथ ही फिर हमें मीन राशि में 3 ग्रह देखने को मिलेंगे। पहले हो गए बुध, दूसरे हो गए सूर्य और यहाँ पर पहले से ही मौजूद हैं राहु। अब इन सब की वजह से क्या होगा कि अप्रैल के माह में हम लोगों को एक सोलर एक्लिप्स देखने को मिलेगा।
बुध जो कि तेजी से यहाँ से बाहर निकल जाना चाहते थे, उन्हें रेट्रोग्रेड होकर सोलर एक्लिप्स के ठीक बाद वापस आना पड़ेगा मीन राशि में। इन सब चीजों को हम डिस्कस जरूर करेंगे और आपको मालूम चलेगा कि बुध की ये जो जल्दबाजी है ना, चीजें खत्म करने की, पुरानी चीजें खत्म करने की, नई चीजें शुरू करने की, उसमें उससे गलती होगी। गलती ये कि ना तो पुरानी चीजें ठीक से खत्म हो पाएंगी और ना नई चीजें ठीक से शुरू हो पाएंगी, और इस वजह से उसे दोबारा से सब कुछ रिपीट करना पड़ेगा। क्योंकि इस बार जब वो रेट्रोग्रेड होगा तो मेष राशि में जाने के बाद मीन राशि में वापस आएगा, यानी कि इसको महावक्री कह सकते हैं। सबसे बड़ी बात जो यहाँ ध्यान देनी है, मीन राशि में आकर बुध डिबिलिटेट हो जाते हैं, यानी नीच के हो जाते हैं। जो नीच का बुध होता है वो सब कुछ होने के बाद भी अपनी जो इश्यूज हैं उन्हें छोड़ नहीं पाता, और इश्यूज ना छोड़ पाने की वजह से उसको तकलीफ होती है। कैसे? कहते हैं कि गंगा गए तो गंगा राम, जमुना गए तो जमुना राम। अब ये बात तो बुध के केस में बिल्कुल सही बैठती है, बिल्कुल बुध इस चीज को मानते हैं कि जहां जाते हैं वैसे ही हो जाते हैं, जिसके साथ रहते हैं वैसे ही हो जाते हैं। मीन राशि में आने पर उनको थोड़ी तकलीफ होती है। क्यों? इस राशि के जो स्वामी हैं जुपिटर, उसको लेकर बुध कुछ फील नहीं करते। He doesn't really like Jupiter, he doesn't hate Jupiter. बहुत न्यूट्रल सा एटीट्यूड है कि ठीक है यार, हो तुम फाइन। लेकिन जो जुपिटर हैं वो बुध को बिल्कुल पसंद नहीं करते, <laughs> उनको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता बुध के साथ। वो अपनी राशि से एक राशि आगे कहाँ पर है, वो है मेष राशि में। तो जुपिटर तो यहाँ पे स्ट्रांग है, जुपिटर को कोई समस्या नहीं है। लेकिन जो मीन राशि है वो पानी की राशि है, जुपिटर की राशि है, और यहाँ पर बात होती है इमोशंस की। यहाँ पर बात होती है गहरे जो हमारे मन के फीलिंग्स होते हैं, सेंसेशंस होते हैं, जो हमारे मन से बातें आती हैं उनकी। साथ ही साथ मीन राशि, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि कुंभ और मीन राशियां भौतिक राशियां नहीं होती हैं, तो भौतिक जीवन से जो बाहर की चीजें होती हैं उनके साथ भी हमें ये कनेक्ट करती है। अब जो बुध है वो एकदम खांटी भौतिक प्लैनेट है, उसको लॉजिक समझ में आता है, रैशनैलिटी समझ में आती है, पैटर्न समझ में आते हैं, लेकिन ये समझ नहीं आता कि मेरे सिक्स सेंस मुझसे कुछ कह रहा है, मेरा इंट्यूशन मुझसे कुछ कह रहा है, मेरा दिल मुझसे कुछ कह रहा है, मेरी गट फीलिंग मुझसे कुछ कह रही है। ये सब बुध को समझ में नहीं आता है। और इसी वजह से जब वो मीन राशि में जाता है तो उसको बहुत तकलीफ होती है। क्यों? क्योंकि मीन राशि बात ही इन चीजों की कर रही है, गट फीलिंग की, इंट्यूशन की, आपके मन में कुछ बातें आना, आपको गाइडेंस मिलना उन सोर्सेज से आप जो कि you know physical sources नहीं है, सो नॉन फिजिकल सोर्सेज से आपको गाइडेंस मिलना है। जैसे कि एंजल नंबर्स दिखते हैं बहुत सारे लोगों को, एनिमल्स के थ्रू सिंबलिज्म्स दिखते हैं, ड्रीम्स के थ्रू सिंबलिज्म्स दिखते हैं। मैंने इन सबके बारे में भी बात की है Bhagyashree Holistic Lifestyle पर, अगर आप चाहें तो वहां जाकर देख सकते हैं। एंजल नंबर से लेकर dream symbolisms, animal symbolisms, I have discussed everything there, go and check out if you are interested. तो ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो बुध की चीजें नहीं है। बुध कहता है नहीं, I don't understand that, मुझे उसमें कोई पैटर्न नहीं नजर आ रहा है, मुझे इसमें कोई लॉजिक um, नहीं नजर में आ रहा है कि आपको एंजल नंबर दिखा और उसके बाद कुछ हो गया, या फिर आपको ये कुत्ता दिखा और उस कुत्ते को देख के आपके मन में एक सेंस ऑफ मीनिंग क्रिएट होता है कि नहीं यार, this is meaningful, this is suppose to mean something. Budh ये नहीं कहता कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, वो ये कहता है कि ये हुआ, क्यों हुआ, किस कारण से हुआ और उसके पीछे पीछे उसके पीछे भौतिक वजह क्या थी। तो देखा आपने, बुध अपनी इस प्रॉपर्टी को यहाँ छोड़ने को तैयार नहीं है क्योंकि वो जुपिटर के दत्तक पुत्र हैं एक तरीके से, बट ऐसा कोई खास उनके बीच में बॉन्ड नहीं है। और जो जुपिटर है उन्हें तो वैसे भी मरकरी पसंद नहीं है, तो वो चाहकर भी उनको ठीक से समझा नहीं पाते और बुध जो है वो चाहकर भी उनकी बात को समझ नहीं पाते, even though they are very general genuinely nice planets, फिर भी नहीं हो पाता उनके बीच में। तो इस वजह से बुध का जो नीच होना है मीन राशि में वो होता है, और इसी नीचत्व की वजह से हम लोग, हमारी बुद्धि जो है वो साइंस को, सिंबल्स को, इमोशंस को, वाइब्स को समझ नहीं पाती, राइट। um, आपने नोट किया होगा कई बार हम कई जगहों पर जाते हैं, किसी व्यक्ति से मिलते हैं, हमें वो जगह एकदम से अच्छी लगने लग जाती है या एकदम से मूड ऑफ हो जाता है। कई बार हम लोगों से मिलते हैं, अचानक से ही उनके साथ हमें एक कनेक्शन सा महसूस होने लगता है, और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनके साथ कनेक्शन नहीं महसूस होता, चाहे आप कुछ भी कर लो, बस आपने देखा और आपने कहा कि नहीं, I don't want to see this, मुझे नहीं देखना है सब। ऐसा होता है, बहुत फ्रीक्वेंटली होता है। लॉट ऑफ पीपल जो कि बहुत लंबे समय से मेरे साथ जुड़े हुए हैं, Bhagyashree के साथ जुड़े हुए हैं, उन सबने एक बहुत कॉमन चीज़ देखी है, and I tell you that कि they just wanted to connect. उनके बस मन में एक इंट्यूशन सा आया है, मन में एक आवाज़ सी आई कि नहीं, कनेक्ट होना है बस, और कुछ नहीं। ऐसा नहीं कि they saw the best thumbnails, ऐसा नहीं कि they saw the best most sensational video, ऐसा कुछ नहीं है। They just felt like they need to connect, और वो कनेक्शन हो गया, और वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। I have those connections with a lot of you people and you mean a lot to me. तो यही जो इंट्यूशन की, मन की बात है, दिल की बात है, वो मीन राशि है, और इसको ये सब समझ में नहीं आता। जैसे कि गोपी बहू और अहम जी, अहम जी बुध है, गोपी बहू बेचारी मीन राशि है। And she actually looks like a typical मीन राशि also. But anyway, मीन राशि बड़ी सहमी सहमी सी, डरी डरी सी, घबराई सी, एक्सट्रीमली फेमिनिन, दैट्स मीन राशि। एंड अहम ji is like logical, like a computer, that is Mercury. तो तकलीफ तो होगी राइट, शुरुआत में at least. They learn to live with each other, but शुरुआत में they have issues in interacting with each other. तो अब इसमें क्या होता है, क्योंकि छोटा ट्रांजिट है, आठ मार्च से छब्बीस मार्च का ट्रांजिट है, तो इस छोटे से ट्रांजिट में उन दोनों को एक दूसरे के साथ मौका ही नहीं मिलता है that they learn to live with each other, right. Gopi बहू को अपनी जबान ही नहीं मिलती और अहम जी हैं वो कभी ध्यान ही नहीं दे पाते, तो ऐसे में प्रॉब्लम होती है। हाँ, लेकिन जब रेट्रोग्रेड होकर वापस आएंगे तब ये जो रिलेशनशिप है ये थोड़ा सा सॉलिडिफाई होगा, इसमें जो कम्युनिकेशन इश्यूज थे वो सॉल्व होंगे। क्यों? क्योंकि मर्करी नीच का होने पर कम्युनिकेट करना बंद कर देता है। He does not want to talk, he does not want to speak about those things. हाँ, अगर आपका मर्करी अच्छा है, अगर आपके गुरु आपकी कुंडली में अच्छे हैं, मीन राशि का इन्फ्लुएंस आपके ऊपर ज्यादा अच्छा है, तो फिर ये ट्रांजिट आपको इतना तकलीफ नहीं देगा। इंस्टेड आप लोग अपने जो गाइडेंस है उसके साथ आप ज़्यादा अच्छे से कनेक्ट कर पाओगे। आप लोगों को जो एक डिवाइन गाइडेंस होती है वो ज़्यादा मिलेगी, बिकॉज बुद्धि जो है वो शांत हो जाएगी, चुप हो जाएगी। जब बुद्धि चुप हो जाएगी, जब ओवर थिंकिंग चुप हो जाएगी, तो वो जो मीन राशि का जो एक मैसेज है वो ज़्यादा अच्छे से आपको ट्रांसमिट होगा and that will be very very wonderful. और यही चीज़ हम शुक्र के साथ भी देख रहे हैं। शुक्र कुंभ राशि में है, तो कुंभ राशि में जाकर वो जो सिग्नल्स कैच कर रहा है, जो वाइब्स कैच कर रहा है, वो वाले जो सिग्नल्स और वाइब्स हैं वो नॉर्मल नहीं है, वो अबनॉर्मल है, वो भौतिक नहीं है, वो भौतिक दुनिया के बाहर की हैं। तो डू नॉट बी सरप्राइज्ड अगर spiritual जो लोग हैं या जो लोग बहुत भक्ति करते हैं या जो लोग genuinely they are design to do something good in life, जिनकी कुंडली में योग ही साधना से जुड़े हुए बने हुए हैं, जिनका शुक्र बहुत अच्छा है, जिनके लिए मीन राशि बहुत स्ट्रांग है, जिनका, आ, जो नेचुरली उनकी कुंडली में मर्करी बहुत अच्छा है, ऐसे लोगों का, आ, जो गाइडेंस है, डिवाइन गाइडेंस है, वो बहुत अच्छी मिलेगी। आ, भगवान आपको रास्ता दिखाएंगे या डिवाइन आप जिस भी चीज़ में यकीन करते हो वो आपको रास्ता दिखाएगी और आपको बताएगी कि आगे करना क्या है, होना क्या है। You will get to know everything, you will just get to know everything and it will be very amazing. आपको खुद को अच्छा लगेगा देखकर। सो, अगर हो सके तो बुध को शांत कीजिए, बुध को कहिए चुप रहो <laughs> और जो मीन की गाइडेंस है उसको अपने तक आने दीजिए। इससे हमें दो चेंजेस देखने को मिलेंगे। वो क्या है? सबसे बड़ा चेंज जो होगा वो ये है कि बुध किसी भी स्थिति में मीन राशि के अंदर जो जद्दोजहद चल रही है उसमें जीत नहीं सकता। It can not win, that's like that, it can not win. ये it's a lost battle for Mercury. तो यहाँ वो जीत नहीं सकता। तो इस वजह से क्या होता है, उसकी जो प्रॉपर्टीज हैं, लॉजिक, रैशनैलिटी, पैटर्न फाइंडिंग, ये सारी चीज़ें होती हैं ना, वो हो जाती हैं शांत, वो बंद हो जाती हैं। उसको अपने आप को प्रिजर्व करने के लिए उन्हें टोन डाउन करना पड़ता है और ऐसे में मीन राशि की क्वालिटीज हावी होती हैं। और आप देखते हैं दैट ऑप्टिमिज्म इन जनरल बढ़ता है। ऑप्टिमिज्म यानी आशावाद, आशावाद में बढ़ोतरी होती है, अच्छी खूबसूरत चीज़ों में बढ़ोतरी होती है। शुक्र कुंभ राशि में है, वहां पे भी आपको देखने को मिलेगा। मैंने उस वीडियो में बताया था कि इस वक्त पर सोशल मूवमेंट्स बहुत सारी आएंगी, लेकिन ऐसी मूवमेंट्स जो कि किसी चीज़ के अगेंस्ट नहीं है, जिनमें गुस्सा नहीं है, जिनमें प्यार है, जो कुछ करना चाहती हैं। तो या तो प्यार है या न्यूट्रल है, बट आउटराइट नेगेटिव नहीं है, जो ऐसी मूवमेंट्स आपको देखने को जरूर मिल जाएंगी, राइट। और जब बुध जो है वो भी अपने आप को टोन डाउन करेंगे, सेल्फ प्रिजर्वेशन के लिए अपनी क्वालिटीज को बचाएंगे ड्यूरिंग दिस शॉर्ट ट्रांजिट, ऐसे में मीन राशि की क्वालिटीज क्या होंगी, हैवी होंगी। ऑप्टिमिज्म, जीवन को लेके एक वंडर्ड नजरिया कि ओ my God life is so beautiful, I have to enjoy it, मैं जीवन से बेहतरीन कैसे निकाल सकता हूँ अपने जीवन के लिए, ये सब आपको दिखना शुरू हो जाएगा। नंबर टू, जो लोग मर्क्यूरियल प्रोफेशंस में हैं, खासतौर पे राइटर्स हो गए, जर्नलिस्ट हो गए, उनकी टोन में आपको एक डेफिनेटिव ऑप्टिमिज्म देखने को मिलेगा। कहीं ना कहीं वो ऑप्टिमिज्म या आशावाद जो है उसे दिखाएंगे। कहीं ना कहीं उनके अंदर जो क्रिटिसिज्म है उसमें थोड़ी सी कमी आएगी, क्योंकि क्रिटिकल इतना नहीं होंगे जितना वो हो सकते हैं या जितना वो पहले रहे हैं। So that critique will also come down और एक होपफुलनेस रहेगी।
कि चीज़ें हो सकती हैं, उम्मीद बांधी रहेगी कि things can happen, things can still happen, we can still make things happen, इस तरह का लोगों में रहेगा। हाँ, लेकिन जिनका शुक्र कमज़ोर है, जिनका बुध वैसे भी बहुत कमज़ोर है, ऐसे लोगों को सबसे ज़्यादा तकलीफ होगी because they will lose hope during this time. जिन लोगों की कुंडली में बुध अच्छे हैं, जुपिटर भी अच्छे हैं, उन्हें लगेगा कि उनके मन के अंदर कोई आइडिया बबल अप कर रहा है, सिमर कर रहा है, यानी कुछ उबल तो रहा है अंदर ही अंदर, पर है क्या अभी पता नहीं चलेगा। वो पता लगने में आपको अभी एक सवा महीना और लगेगा, है ना, अप्रैल तक जब नया साल शुरू होगा then you will have clarity. पर अभी मालूम है कि कुछ चल तो रहा है, कुछ उबल रहा है अंदर, but it's not coming to the surface, वो बाहर नहीं आ रहा है अभी, आ जाएगा, don't worry, let it bubble. उसे समय दीजिए कि वो जो आइडिया है बुध का, वो आपके इंट्यूशन के साथ, आपकी उम्मीद के साथ, आपके होप के साथ रिस्पॉन्ड करे, उससे बात करे। और जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जल्दबाजी में काम खराब हो जाता है। Take your time, be very active about it and be very hopeful about it. ठीक है, तो एक्टिव तो रहना ही है कि हाँ भाई I have to do this, but hopeful रहना है और जल्दबाजी नहीं करनी। You have to find the difference between the two. तो ये आप लोग ज़रूर होते हुए देखेंगे। uh, बड़े आइडियाज़ बहुत सारे लोगों के मन में आ सकते हैं, लेकिन इन जनरल अब क्योंकि मर्करी बहुत कम लोगों का ही अच्छा होता है, um, बहुत कम लोग होते हैं जिनकी कुंडली में Mercury is giving exceptional results, right. बहुत ज़्यादा मर्करी आपको कम्बस्ट दिखेगा, बहुत ज़्यादा मर्करी आपको um, क्या कहते हैं रेट्रोग्रेड दिखेगा, तो कहीं ना कहीं उसमें थिंकिंग में कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स होती हैं। मर्करी जब अच्छा होता है कुंडली में, इन दैट केस जो मैंने आपको पॉजिटिव रिजल्ट्स बताए वो और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लेकिन क्योंकि ज़्यादातर लोग अपनी बुद्धि का उस तरीके से इस्तेमाल करना पसंद नहीं करते हैं, इसीलिए आप नोट करेंगे कि लोग बिना लॉजिक के कुछ भी बोले जा रहे हैं, कुछ भी बके जा रहे हैं। You know, एक तरह का चैटर जो है, बड़बड़ बड़बड़ बातें करते रहना, speaking for the sake of speaking, झगड़ना only for the sake of झगड़ना। तो हम जब डिबेट करते हैं, आर्ग्यूमेंट करते हैं, तो हमारा आइडिया क्या होता है कि भाई हम दूसरे वाले की बात को भी सुने, उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी समझें एंड होपफुली हम कोई बीच का रास्ता निकाल पाए। लेकिन इस समय पर क्या होता है, people fight simply because they want to fight, क्योंकि बुध को तो तकलीफ हो ही रही है। तो जिन लोगों की कुंडली में बुध खराबी कर रहा है या कुछ इशू कर रहा है, वो सोचेंगे मैं किससे लड़ूं, मैं किसको जाके अपना ज्ञान बघारूं, दे विल डू दैट. तो फालतू की एडवाइस, फालतू की नॉनसेंस, या लोगों को ज़्यादा के बोलना कि भाई ऐसा करो ऐसा करो ये ठीक नहीं है, या फालतू में झगड़े मोल लेना, फालतू बहसों में पड़ना, आर्ग्यूमेंट से पड़ना, आपको ये टीवी, मीडिया, सोशल मीडिया से लेकर आपको ये सब सड़कों पे अपने घरों में देखने को मिल जाएगा। कमज़ोर बुद्ध वाले लोग बहुत ज़्यादा बकबक करने वाले हैं। तो ऐसे में सबसे ज़्यादा जो मैंने देखा है परेशानियां आती हैं, वो क्या परेशानियां होती हैं कि लोगों के संबंध टूट जाते हैं।
Right, because they are believing in rumours, क्योंकि वो रूमर्स को सुन रहे हैं, क्योंकि वो दूसरे के गॉसिप सुन रहे हैं। ऐसे में बहुत सारे लोग अपने रिलेशनशिप को खराब कर देते हैं। और ये खास तौर पे मीन राशि वालों के लिए सही है, क्योंकि सबसे ज्यादा इफेक्ट आप ही लोगों के ऊपर पड़ने वाला है। तो मीन राशि के लोग, um, they are not very, what should I say, बहुत ज़्यादा पेनिट्रेटिंग ये लोग नहीं होते। अब क्योंकि नहीं होते हैं, इसीलिए कोई कुछ कह रहा है, गॉसिप कर रहा है, कोई बात कह रहा है, तो बाहर से चाहे रिएक्ट ना करे, अंदर से इनके ऊपर असर पड़ जाता है उस चीज़ का। अब जब असर पड़ जाता है तो क्या होता है, गॉसिप सुन के, रूमर सुन के कई बार ये लोग अपने रिश्तों को खराब कर लेते हैं। और इस समय पर क्योंकि आपकी राशि में ऑलरेडी राहु बैठा हुआ है, राइट, और उसके बाद अब राहु है और सूर्य है, उसके बाद एक ग्रहण भी लगने वाला है यहाँ पर अप्रैल में बहुत जल्दी ही। तो अब इसकी वजह से क्या होगा, कंफ्यूजन की हाइट हो जाएगी। जितना कंफ्यूजन हो सकता है उतना कंफ्यूजन हो जाएगा, और इस कंफ्यूजन की वजह से फिर आपको समस्याएं देखने में मिलेंगी, खासतौर पे रिश्तों के मामले में, जहां पर आपको अपना प्यार, अपने emotions, where you have to be very open, ऐसी जगहों पर आपको समस्या हो जाएगी। एंड क्योंकि बारहवां घर जहाँ की मीन राशि नेचुरल राशि है, ये बेडरूम रिलेशनशिप्स को दिखाता है। सो ऑफ कोर्स जिनसे आप प्यार करते हैं, आपसे जिनकी शादी हुई है, उनके साथ इश्यूज, उनके साथ कंफ्यूजन, दूसरों की बातें सुन के और उन पर शक करना, या जनरली अपने मन में शक बिठा लेना और फिर ऐसे सबूत ढूंढना कि जिससे आपको आपका शक गहरा सके जानबूझ के, not listening to the right things but finding out faults in other people, उससे बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। So please be very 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 careful, बहुत ध्यान रखना है, बहुत ध्यान से चलना है, ठीक है। For the rest of us, छोटा सा ट्रांजिट है, हम लोगों के लिए इतना भी खराब नहीं होने वाला। हाँ, जेमिनाई और वर्गो जो राशियां हैं, जो कि बुध की अपनी राशियां हैं, उनको थोड़ा सा इट कुड बी प्रॉब्लमेटिक, लेकिन आप लोग भी अगर ज़रूरत से ज़्यादा लॉजिक पर डिपेंड नहीं करेंगे, अगर आप थोड़ा बहुत जजमेंट को अपनी कम कर देंगे तो आपके लिए ठीक रहेगा, then you will be fine in that case. बाकी जो राशियां हैं उनके लिए क्या होगा, इट्स अ माइनर इरिटेशन। अब इसकी वजह से क्या होगा, पता है कि कुछ करना है पर क्या करना है पता नहीं, ये वाली समस्या हम सबके साथ आएगी। और एडवाइस देने वाला हर कोई है, जो सही एडवाइस दे रहा है उसको तो सुनेंगे नहीं, लेकिन अब इतने सारे एडवाइस देने हो जाएंगे, देने वाले हो जाएंगे, तो फिर आदमी हर किसी से ही कहता है कि यार मुझे नहीं सुनना, let everybody go to hell, ऐसी फीलिंग आती है ना। तो सही एडवाइस कहीं खो जाएगी, सही एडवाइस को ढूंढिए, बकर बकर में मत फंसिए और गॉसिप्स और रूमर्स के अनुसार अपने जीवन में कोई चेंज मत लाइए, एटलीस्ट टिल अप्रैल। अप्रैल के बाद फिर सोचते हैं कि इस बारे में क्या करना है, बट अभी you don't have to depend on anything. So I hope this was helpful for you और आपको अच्छा लगा होगा, अच्छे से समझ में आ गया होगा, एंड आपको ये जो चीज़ है it's going to help you out in the future and it's going to be really really good and hopefully आपके रिश्ते और आपका जो भी संबंध है वो टूटने से बचे। Alright, thank you so much for watching.